मानने प्रदान मत्री जी का स्वागत करें अभिनंदन करें नरेन मोदी जी जिन्दाबाद नरेन मोदी जी जिन्दाबाद नरेन मोदी जी जिन्दाबाद अब मैं निवेदन करूँगा हमारे मानी मुख्य मंत्री जी से कि आप सब की ओर से मध्य प्रदेश की जंता की ओर से अंग वस्तर प्रदान कर मानी प्रदान मंत्री जी का मानी मुख्य मंत्री जी स्वागत करेंगे साथ ही मैं निविदन करूँगा मानि मुख्य मंत्री जी से और रतलाम के विदायक चेतन कश्यब जी से कि वो रतलाम के स्वर्ण अभुशन निर्माता राजे सोने जी द्वारा थेवा आर्ट की प्रसिद आर्ट के उपर निर्मित एक चित्र मानि प्रदान मंत्री जी को प्रतेक चिन्न के रूप में प्रदान करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद अब मैं निविदन कर रहा हूं मानि मुख्य मंत्री जी से वो पदा रहें और हम सब को संबोधित करें हमारे माने मुख्य मंत्रे शिवरा सिंग जी चोहान सब बोलिया भारत माता की भारत माता की नरेंद्र मोधी जी की और सभा में आई जनता की नाडली बहनाओं की भांजे और भांजियों की मन पर विराजमान दुनिया के सरबाधिक लोग प्रिय देता जो देश के दिल में भी है और अपने मद्ध प्रदेश के मन में भी है जो जन जन के मन में है ऐसे हमारे प्रधानमंतरी श्रीमान नरेंदर मोदी जी आज हमारा स्वभाग्य है मध्ध प्रदेश आज चुनाव प्रचार का संख नाद करने पधारे हैं एक बार दोनों हाथ उपर उठाके तालियां बजाके स्वागत कीजिये मोदी जी का बंदन कीजिये मोदी जी का अभिनंदन कीजिये मोदी जी का हमारे सबी उम्मीदवार साथी का भाईयो बेहनो बेटे बेटियो समय कम है और इसलिए मैं आप सब की और से प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से स्वागत करता हूँ हम सब हम सब सौभा के साली है कि जिनों ने उस समय जनम लिया जब मोदी जी भारत के प्रधान मंत्री है मोदी जी ने देश का मान समान और सान पूरे विस्व में बढ़ाया हम सच मुच में धन्य है केवल एक ही बात कहके मैं अपनी बात समात करूंगा मोदी जी के आशिरवास से मद्व प्रधेश के विकास में और जन्ता के कल्यान में हमने कोई कसर नहीं छोड़ी है बहतर सरकार चलाने की कोशिस की है आप ही बताइए अपने जितने विकास के काम किये कभी कांग्रेश ने किये थे क्या जितनी कल्याण की योजनाय गरीब की बहनों की बेटे बेटियों की भाजबा की सरकार ने बनाई कांगरेट ने कभी बनाई थी क्या हमने कैसी सरकार चलाई और कैसी सरकार चलाई तो फिर से ये सरकार बननी चाहिए भारती जनता पार्टी जीतनी चाहिए तो अपने इन सब उम्मीदबारों को आशिरवाद दीजिए भारती जनता पालिटी को आशिरवाद दीजिए कमल के फूल की बटन दबाईए सारे उम्मीदबारों को भारी बहुमत से जिताईए बोलिये जिताईएंगे कमल के फूल की बटन दबाईएंगे सब उम्मीद्वारों को आशिरवाद देंगे तो एक बार दोनों हाथ उठा के सब को आशिरवाद दीजिए बोलिये भारत माता की मोदी जी का साथ देंगे मामा को भी आशिरवाद देंगे तो उठाए दोनों हाथ बांद ये दोनों मुठी और मेरे साथ मौलिय भारत माता की भारत माता की और हम में बिना किसी बिलंब के हमारे प्रिय प्रदान मंतरी स्रीमान नरेंदर मोधी जी से निवेदन करता हूँ कि वो आए और हमें संबोधित करें भारत माता की भारत माता की मैं खाटु शाम जी को शीष नवाकर प्रणाम करता हूँ स्री नागेश्वर पार्श्वनात तिर्द को भी मेरा प्रणाम रतलाम की पहचान स्वाद के लिए है रतलाम आये और रतलामी सेव नहीं खाया तो उसे रतलाम आया माना नहीं जाता है सही बात है ना यही सच्चा है ना जब तीन दिसंबर को भाजपा सरकार की वापसी का जस्नम मनेगा तो लड़ू के साथ रतलामी सेव भी खुब खाया जाएगा मेरे परिवार जणों MP में भाजपा के समर्थन में चल रही यह आंधी अदभूत है जो लोग दिल्ली में बैठ करके गुणा भाग करते रहते ना वो आज उनका हिसाब कताब बदल जाएगा अब चर्चा यह नहीं होगी कि कौन जितेगा चर्चा यह होगी कि भाजपा दो तिहाई बहुमत लेगा कि दो तिहाई बहुमत के कम रहेगा यह बाजपाई है जिसने MP को अगरिकल्टर में इतना आगे बढ़ाया यह बाजपाई है जिसने MP को रोड और रेल नेटवर्क में इतना आगे बढ़ाया यह बाजपाई है जिसने MP में आउद्धों की विकास किया इसे आउद्धिलिक शिक्षा का हब बनाया इसलिए MP के लोग भाजपा पर अटूट विस्वास करते हैं और भाजपा पर मद्ध प्रदेश का ये भरोसा तब से है जब देश में भारत को भाजप को बहुत कम लोग जानते थे आज तो भाजपा दुनिया का सबसे बड़ा राजनेतिक डल है आज केंद्र में करीब दस साल से भाजपा की सरकार है वो भाजपा सरकार जिसने भारत को विश्व में पांचवें नंबर की आर्थिक शक्ति बना दिया वो भाजपा सरकार जिसने कोरोना के इतने बड़े महाव संकट से उसमें देश को पिछड़ने नहीं दिया वो भाजपा सरकार जिसके कारकाल में देश ने चंद्रमा पर अपना जंडा गाड़ा आज भारत के गवरों को नई बुलंदी मिली है नई पहचान मिली है और इसमें मद्य प्रदेश का भी बहुत बड़ा योगदान है और इसलिए लोग आज कहते हैं कि एंपी के मन में और मोगदी के मन में इसलिए एंपी कर रहा हैं एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर मेरे परिवार जनों देश हो या फिर हमारा मद्य प्रदेश कांग्रेस के पास सिर्फ जूठी गोशना को का भौपो ही बच गया है मद्य प्रदेश के विकास के लिए फोस रोड में क्या होगा यह कॉंग्रेस को पता तक नहीं है इतनी दूर की कॉंग्रेस सोच ही नहीं सकती कॉंग्रेस के नेता फिल्मी है कॉंग्रेसर के डायलोग भी फिल्मी है कॉंग्रेस गोशनाएं भी फिल्मी है और जब किरदार फिल्म है तब सीनी भी तो फिल्मी होगा कि यहां कॉंग्रेस के दो नेताओं के बीच आंक कॉपड़े पढ़ने की कमपडिशन चल रहा है कि और अभी तो यह फिल्म का ट्रेलर है कि यह अपने अपने चेलों को बताते हैं कि एक बार अगर मोका मिल गया ना तो उसके बाद वो खुद के तो फाड़ेंगे आपके भी फाड़ेंगे तीन दिसंबर को भाजपा की जीत के बार यहां कॉंग्रेस की असली पिक्चर दिखेगी कॉंग्रेस की असली सिर्फ फुटबल होगी अभी तो प्रेक्टिस चल रही है कि साथियों कॉंग्रेस की आपसी लड़ाई में हमें एक बात कभी भी भूलनी नहीं है आप याद रखिए यह जो आपस में गुत्थम गुत्ता है न एक दुसरे के कपड़े फाड़ रहे न जहां भी उनका मुका बिलाए न उन्होंने जनता के ही कपड़े फाड़ दिये है और इसलिए इनको अवसर देना यह बहुत बड़ा संकट होता है मेरे प्यारे परिवार जनों आप राजस्तान और सतिशगड़ में देखिए पांच साल तक इनों ने इन राज्यों का क्या हाल कर दिया है कॉंग्रेस मतलब राज्य में हजारों करोड के गोताले कॉंग्रेस मतलब राज्य में अपराधियों का बोल बाला Congress मटलब राज में गरीबों से विश्वास गाथ Congress मटलब राज में दलीतों, पिछणों, आदिवासियों पर अप्तियाचार Congress मटलब राज को बिमार बनाने की guarantee Congress को ऐसे ही काम उनके चरीतर में बन गए, उनके स्ववाओं में बन गए उनके खुन का हिस्सा बन गए है आप जानते हैं कि हां के कॉंग्रेस के शिर्थ नेता आपस में क्यों लड़ रहे हैं यह सीम की कुर्ची के लिए ही नहीं लेकिन वो उन्हें पता है उनकी दाल यहां गलने वाली नहीं है इसलिए वो सीम कुर्ची के लिए नहीं लड़ रहे हैं यह जो अंदर गुत्तम गुत्ती चल रही नहीं कपड़ा फ़ाड काम चल रहा है ना वो तो दोनों नेता तो अपने अपने बेटों के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं कि आगे किसको मिलेगा कि लड़ाई इस बात की है कि किसका बेटा मद्द प्रदेश कॉंग्रेस पर कब जा करेगा कॉंग्रेस जिर्फ परिवारबाद का पर्चम लहरा सकती है मद्द प्रदेश का पर्चम लहराना कॉंग्रेस के बस की बात नहीं है जात्यों भाजपा आपके परिवार के वर्तवान आपके बच्चों के भविश्च के लिए काम कर रही है आपका सपना ही मद्द प्रदेश के मेरे भाईयों बहनों मेरी गारंटी है आपका सपना ही मोदी का संकल्प है इसलिए गरीब से गरीब परिवार को समर्थ बनाना बाजपा सरकार का मिशन है इसलिए बाजपा सरकार गरीब की हर चिंता का समाधान कर रही है गरीब की हर चोटी चोटी जरुरत को पूरा कर रही है जैसे गरीब का बहुत बड़ा सपना होता है कि उसके पास अपना पका गर हो जब केंदर में कॉंग्रेस की सरकार थी तो गरीबों के घर बनाने में उसकी कोई दिल्चस्पी नहीं थी यह भाज़पा सरकार है जिसने पिछले दस साल में चार करोड से ज्यादा घर गरीबों को बना करके दिये है चार करोड घर मंद्द प्रदेश में भी करीब करीब पचास लाग गरीबों को पी-एम आवास योजना के पक्के घर मिले है यहां रतलाम में भी गरीबों के लिए नब्वे हजार घर बनाए गए यह लाखों रुपिया के घर है और इन में से अधिक तर घरों की रजिस्ट्री बेहनों के नाम पर हुई है और अब हमारा मद्द प्रदेश तो जब भी बेहन याद करो तो मामा याद आही जाता है यहांने यहां की हजारों महिलाएं लगपती बनी है उनके नाम पर पहली बार कोई संपत्ती हुई है हमारे शहरों में रहने वाले मद्दमवर के लोगों का अपने घर का सपना पूरा हो इसके लिए भी केंद्रे सरकार पुरी गंबीरता से काम कर रही है जिसकी अठारा लाक उर्पे की आय है उसे गर खरिंदे पर ब्याज में छूट देने वाली योजना चलाई जा रही है और इस देश में आजादी के इतने सालों के बाद भी मद्दमवर के लिए शहरी मद्दमवर के लिए इसी सरकार ने योजना नहीं बनाई थी कि यह मोदी पहला प्रदानमंत्री है जिसने इसकी चिंता है इस योजना का लाब लेने वाले मद्दमवर के हर परिवार को लाखों रुप्यों की मदद हो रही है मेरे परिवार जनों जब मैं गरीबों की बात करता हूं तो इसमें भी सबसे बड़ी संख्या मेरे दलीद भाई भेन मेरे पीछडे भाई भेन और मेरे आदिवासी परिवारों की रही है यह भाजपाई है जिसने कोरोना के संकिट काल में भी गरीबों को मुफ्तराशन देने की योजना बढ़ाई एक वक्त के खाने भी किये भूख क्या होती है यह गरीबी से निकला व्यक्ति ही मैसूस कर सकता है देश की किसी मा को किसी पीता को अपने बच्चे को भूखा ना देखना पड़े आज मोदी इसकी गारंटी बन गया है प्रदान मंत्री गरीब पल्यान अन्य उजना के तहत देश में पिछले तीन साल से गरीबों को मुफ्त राशन दिया जा रहा है मुफ्त राशन से जुड़ा एक और निशना है और मोदी तो गरीबी से निकला है ना तो उसे मालूम है और मेरा एक और निणा है मेरा और एक निश्चे है वैसे तो यह योजना एक महिने के बाद उसका समय पुरा हो रहा है असी करोड गरीबों को मुफ्त राशन देने वाली योजना डिसेंबर में पूरी हो रही है लेकिन मोदी का निश्चे है आने वाले पांच साल के लिए इसको बढ़ाया जाएगा आने वाले पांच साल तक असी करोड मेरे देश वासियों का चूला जलता रहे यह मोदी की गारंटी है और अब यह योजना पांच साल के लिए आगे बढ़ेगी गरीबों को राशन मुप्त में मिलता रहेगा उससे जो पैसे बचेंगे जीवन की और आवश्रक्ताओं के लिए मेरा गरीब लगाएगा देश के हर गरीब को हर माता बहन को मोदी जब गारंटी देता है ना है तो गारंटी पूरी करने की गारंटी भी साथ अध्याता है कि अध्यों भाजपा की डबल इंजिन सरकार की हर योजरा के मूल में माता बहन और बेटियां सौचालाइक के भाव में गैस कनेक्शन के भाव में बिजली और पानी के भाव में सबसे अधिक परेशानी अगर किसे को होती है तो परिवार में हमारी माता और बेटियों को होती है उजबला योजना के कारण आधिवासी परिवारों की दलीत पिछले परिवारों की करोरों बेहनों के धुए से मुक्ति मिली है और आपको कुछी दिन पहले रक्षा बंदन पर एक और खुशिल कभरी मैंने भेजी थी उजवला की लाबारती बेहनों के लिए गैस सिलिंडर 500 उर्फिया सस्ता कर दिया गया बेहनों को पानी के लिए घर से दूर ना जाना पड़े इसका बीड़ा भी आपके इस भाई ने उठाया है हर गर जल भ्यान के तहत मद्द प्रदेश के लाखों परिवारों को नर से जल की सुविदा दी जा चुकी और वो दिन दूर नहीं जब एमपी के हर घर में पाइप से पानी की सुविदा होगी साथ क्यों डबल इंजिन सरकार का क्या फाइदा होता है इसका एक और उदाराना हमारे जंदन खाते है मोदी ने महिलाओं के बैंकों में खाते खुलवाए हर लाब उन बैंकों के खाते में पहुंचे इसकी लाली बहन योजना और लाली लख्वी योजना की प्रसंसा आज पूरे देश में हो रही है कि गर्वबती माताओं को भी अच्छा पोशक अहार मिले इसके लिए भी प्रदान मंत्री मात्रु मंदरा योजना चल रही है इसके तहद भी मद्द प्रदेश के लाखों बहनों को सोला सो करोड रुप्य दिये जा चुके हैं मेरे परिवार जनों माताओं बहनों के शसक्ति करण की सच्ची कोशिश भाजपात सरकार की सही पहचान है इसलिए भाजपाने महिलाओं को दी गई अपनी एक एक गारंटी पूरी की है महिलाओं के लिए विदान सभा और लोग सभा में 33 प्रतिश्चत आरक्षण की मांग पर कॉंग्रेस बर्सों तक बैठी रही हमने नारी शक्ति बंदन अधिनियम लाकार महिलाओं की बर्सव पुरानी मांग पुरी की कॉंग्रेस तो ऐसी पार्टी है जो एक परिवार से बाहर देखी नहीं सकती इसलिए आदिवासियों के सच्चे ससक्तिकंड के लिए भी उसने कभी काम नहीं किया आप याद कीजिए देश की पहली आदिवासी महिला राश्पती जी का कॉंग्रेस ने कितना गंगोर विरो कुद किया था भाजपा के ही एक पुराने नेता को उनके खिलाब मैदान में उतार कर कॉंग्रेस ने दिखाया कि वह आदिवासी बेटी को रोकने के किस हथ तक जा सकती है इसलिए पूरे देश का अदिवासी समाच कॉंग्रेस से भभ्नाराज है कॉंग्रेस को सजा देने के मूड में है मेरे परिवार जनों आदिवासी हितों की रक्षा आदिवासी भाई-बैनों का कल्यां भाजपा की सर्वोच्च प्रात्फिक्ताओं में से एक है यह पाजपा है चितने देश की आजादी में आदिवासी समाज की योगदान को राष्ट्री पहचान दी है यह सरकार है जिसने भगवान बिर्शा मुंडा के जन्मदीन 15 नवंबर को जन जाती है गवरोदिवस गोशित किया है कुछ दिन पहले ही हमने रानित दुर्गावती की पांसोवी जन्म जैनती को दुमदाम से मनाया मुझे जबलपूर में उनके भवेस मारक का गौन संस्कूर करने का आउसर मिला मैं और शिवराज जी दोनों वहां जाकर के एक बहुत बड़े काम का अरंब किया आज भारत के आदुनिक्तम रेलवे स्ट्रेशन का नाम रानिक कमलापती के नाम पर है कि आज चन्नायक टंट्या भुईल के नाम पर मद्य प्रदेश में अनेक संस्तान है अनेक योजनाए है मेरे परिवार जनों भाजपात सरकार लोकल उत्पादों को देश-विदेश तक पहुंचाने के लिए प्रतिबद्ध है इसलिए एक जिल्ला एक उत्पात के तहट बन डिस्ट्रिक्ट बन प्रोड़क के तहट रत्लामी सेव को चुना गया है यहां नमकिन क्लॉस्टर भी स्थापित किया गया है जो नए अउद्योतिक क्लॉस्टर बन रहे हैं उससे भी छोटे-छोटे उद्योगों को बल मिलेगा नए टेक्स्टाइल पार्क से भी अनेक रोजगार बनने वाले भाजपा के सासन में 21 सदी का मत्रदेश अब आदु होकर गुजरेगा पुरानी फीडी ने सोचा भी नहीं होगा लेकिन आज यह सचाई बन चुका है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस में की वज़े से एक शेत्र कोटाव और सुरज्य से सहरों से भी कनेक्ट हो गया है अब यहां उद्योगों के लिए नया गलियारा बनने जा रहा हैं इसे यहां के युवाओं के लिए रोजगार के नए अवसर मंडे जा रहे हैं इसे एक महत्वण व्यापारी केंद्रे के रुपे मालवा की रत्लाम की पहचान और सतक्त होगी मेरे परिवार जनों देश मैसा कोई नहीं है जिसे से जिसे कॉंग्रेस ने कभी ठगा नहीं है हर चुनमा में कॉंग्रेस कर्ज माफी का जुन जुना लेकर आती रहती है पिछली बार भी उन्होंने यही किया था लेकिन कॉंग्रेस का इतिहास है कि कॉंग्रेस की कर्ज माफी का पाइदा किसानों को नहीं कॉंग्रेस यो को उनके चेले चपाटर को ही मिलता है जबकि बाजबा सरकार जो कहती है वो करके दिखाती है हम किसानों के हर छोटे बड़े खर्चों की जिंता कर रहे हैं पीम किसान सम्मान निदिके तहट देशबर के किसानों को 2,60,000 करोड रुपिये सीधे उनके बैंक खाते में जबा बेजे गए मद्द प्रदेश में तो डबल इंजिन सरकार के कारण किसानों को डबल फाइडा मिल रहा है आज अनाज हो या फिर दलहन तिलान कॉंग्रेस राज की तुलना में भाज़पा सरकार कहीं जादा मात्रा में खरीद कर रही है हाली में गेहूं चनाव और दूसरी फसलों के मस्पी में भी बड़ी बड़ोत्री की गई है इसका लाभी मद्द प्रदेश के किसानों को होगा किसानों को महंगा यूरिया महंगी खाक ना खरीदने पड़े इसके लिए भी भाज़पा सरकार लगातार काम कर रही है बिदेशों में यूरिया की जो बोरी तीन हजार रुपय की है आज वही बोरी भारत के किसानों को तीन सो रुपिय से भी कम मिलती है खाल इस पर्माचपा सरकार लाखो करोड रुपय खर्च कर रही है कि मेरे परिवारजनु समाच के हर वरक हर क्षेतर हर परिवार के हितं में जब ऐसे काम होते है तभी भाज़पा सरकार इतना अतिक बरुसा होता है यहां रत्लाम में जो कुछ मैं देख रहा हूं वो भाजपा की प्रतंड विजय का उद्गोश है और सांतियों मैं अभी शत्तिस गड़ के आ रहा हूं मेरे शब्द लिख लिए शत्तिस गड़ में भी भाजपा सरकार बननाता है लेकिन भाजपा की ये विजय सिर्फ सीटों तक सीवित नहीं रहनी चाहिए बलकि शत्त प्रतिशत बूतों में कमल खिलना चाहिए आप इतने बड़ी संख्या में आए आपके दर्शन का मुझे लाब बिला लेकिन मेरा एक काम आए है तो करना पड़ेगा करोगे जो बहार टेंट के बहार लोग बहुत कड़े वो सुन्द रहे हैं मेरी बात ज़रा हाथ उपार करके बताईए मेरा काम करेंगे मेरा एक काम करेंगे आप लोग ये वाले टेंट वाले भी करेंगे ये वाले भी करेंगे पक्का करेंगे मैं बरोसा करूँ बाँ तो मेरा एक काम करिए यह जो मैं कह रहा हूँ न काम वो छुनावी काम नहीं है करोगे न छुनाओ के लिए नहीं कह रहा हूँ मेरे लिए कह रहा हूँ करोगे पका एक काम करिएगा यहां से घर घर जाईए और हर गर जाकर के कहिए कि मोदी जी रत्लाम आये थे मोदी जी ने आपको प्रणाम कहा है इतना कह देंगे मेरा प्रणाम पहुंचा देंगे हर परिवार में जब मेरा प्रणाम पहुंचेगा वो माता बुजूर गर के परिवार के मुख्या जब मुझे आशिरवाद देते हैं तो मेरी काम करने की ताकत अने गुना बढ़ जाती है कि साथ को आप इतनी बड़ी तादाज में आए यह मुमेंट अब मना रहे मैरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की वारत माता ही तो बहुत बहुत द्धनेवाद कर दो कर दो कर दो